हाँ जी नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय हिंद एवरीवन। क्या हालचाल, कैसे हैं आप सभी लोग? Very very good evening everyone. स्वागत है आप सभी का the coach TGT PGT YouTube channel पर, आपके परिवार में। और this side Neeraj Singh Baisla signing in. हाँ जी, good evening, good evening everyone. आज यार कहीं पर फंस गए थे और बहुत भागम भाग के चलते हुए, है ना, लग रहा था कि क्लास आज नहीं हो पाएगी, लेकिन फाइनली वी आर लाइव। आप और हम एक दूसरे के रूबरू हैं। कैसे हैं आप सभी लोग? जय हिंद भाई, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद एवरीवन। क्लास को शेयर वेयर कर दो ताकि बालकों तक क्लास पहुंच जाए और फिर इसको हम लोग प्रारंभ करते हैं। और जितने भी बच्चे अभी देख रहे हैं, लाइक शेयर का बटन सबसे पहले फोड़ दीजिए, सबसे पहले। जय हिंद बच्चा पार्टी। चलिए भाई, TELEGRAM पर शेयर हो चुका है। अच्छा, आज कक्षा थोड़ी सी हाँ डिले हो गई, छह की बजाय सात बजे शुरू हो गई, ठीक है। Heena R Agarwal, alternate day class is best option. मैं तो बोल ही रहा था दो दो घंटे की हो जाती है और बढ़िया भी लंबी हो जाती है, बट आपने जो कहा, आपको जो ठीक लगा, मैंने फिर वो मान लिया। अदर स्टेट ईडब्ल्यूएस फिल करें या general, please tell me. Other state का ईडब्ल्यूएस का एससी एसटी का तो था, ओबीसी दिल्ली का ही था, और ईडब्ल्यूएस किसका था? कोई बच्चे को नॉलेज इस बारे में एक बार बताओ भाई, इस बच्चे को, हैं, हेल्प करो इस बच्चे की। जय हिंद भाई, good morning, good good evening, good evening, good evening. चलिए बाकी की सारी क्लासेस रिवाइज कर ली, शुरू करें आज। हाँ, आज लिंक भी थोड़ा लेट शेयर हो पाया क्लास के अंदर, तो आप लोग यूट्यूब यूट्यूब से वैसे तो देख लेते हो, तो कभी-कभी कुछ थोड़े बहुत चेंजेस हो जाया करें, तो थोड़ी सी सहानुभूति बनाए रखना है आप लोगों को। ईडब्ल्यूएस में ही फिल कर दो, डिम्पल कौशिक ने बता दिया भाई।
हाँ देखो मैराथन्स वगैरह भी हम लोग लेकर आएंगे, सब लेकर आएंगे आपके लिए, घबराओ मत आप, ठीक है। चलिए, तो पिछली क्लास में आपने complex number के बारे में जाना, पहचाना और बहुत बारीकी के साथ चीजों को सीखा। आप लोग सारा रिवाइज करके आते हो नहीं आते, एक बार कमेंट सेक्शन में बताना, सच्ची सच्ची, ठीक है। हाँ, क्या आप लोग रिवाइज करके आते हैं या नहीं आते पुराना? भाई आपकी जो प्रिपरेशन है ना वो ऐसी होनी चाहिए जैसे जो चैप्टर खत्म ना, अब उसको मल्टीपल टाइम रिवाइज करते हुए आप तैयार रखें उसको, कभी भी कभी भी भाई इसका क्वेश्चन आ जाए हमारा तैयार है। दूसरा जो चल रहा है, अब उसकी आठवीं क्लास चल रही है तो उसकी सात क्लास तैयार होनी चाहिए, उसकी नौवीं क्लास चल रही है तो पिछली आठ तैयार होनी चाहिए। अभी किया है सब रिवाइज, हाँ। और देखो मैं बहुत खतरनाक तरीके से, और क्योंकि मेरे पास बहुत बहुत सारी क्लासेस होती है लेने के लिए, मैं फिर भी देखो आपकी रेगुलर क्लासेस ले रहा हूँ और इस दिन एक दिन का भी लैक नहीं आया है, है ना। हम्म, अल्टरनेट बोलोगे तो अल्टरनेट टू आवर्स भी ले सकते हैं, रिवाइज करके आते हैं। चलो ग्रेट, फिर पता लग जाएगा रिवाइज करके आए नहीं आज की क्लास से। तो कल हमने complex number की रिप्रेजेंटेशन पढ़ी थी, एक बार मैं वो PDF भी लगा देता हूँ कल आपने क्या पढ़ा था, ठीक है। और अरे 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 बोर्ड को क्या हो गया भाई, बोर्ड को क्या हो गया भाई, बोर्ड नाच गया भाई, आ गया बोर्ड भाई, है ना। मैं आपकी PDF भी लगा देता हूँ जो आपने कल पढ़ी थी, और मैं अपलोड उसको अभी कर दूंगा दस बजे तक, है ना। तो TELEGRAM, ये क्या हो गया यार, अरे अपडेट हो गया क्या हमारा बोर्ड? गजब यार, गजब अपडेशन हुआ है भाई। एक बार ट्राई करके देखते हैं। ये तो मैंने खुद अपनी पहली बार देखा है। कहाँ है तुम्हारी क्लास थ्री की PDF? ये रही, एक नजर देख लो आप लोगों ने कल क्या पढ़ा था। नहीं अपडेट हुआ यार, वो तो ऐसी नौटंकी थी, पता नहीं क्या हुआ था। चलो ठीक है, आप लोगों ने मेनली तो यही चीज पढ़ी थी जो कल के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट थी, है ना। ठीक है, अदर स्टेट का जनरल जनरल में काउंट होता है, देख लो भाई एक बार थोड़ा सा। ये ओबीसी वाला तो मेरे को पता था, है ना, ईडब्ल्यूएस वाला नहीं पता है। चलिए, खुशामदीन मरहब्बा मरहब्बा मरहब्बा, शुरू करें? जी हाँ, शुरू करिए सर जी, शुरू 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 शुरू। तो आपने बेसिक बेसिक बातें जानी थी और बेसिक बेसिक क्वेश्चन दिए थे, और होमवर्क के लिए भी मैंने आपको क्वेश्चन दिए थे, और आपने होमवर्क क्वेश्चंस को कुछ बच्चों ने TELEGRAM पर डिस्कस किया, कुछ ने आपस में सॉल्व कर लिए, कर डाले, है ना। हाँ, तो होमवर्क क्वेश्चन सर हमारे हो गए एक तरीके से, ठीक है भाई, हो गए। तो हम लोग अब आगे की तरफ चलते हैं, आगे की तरफ चलते हैं, और चलते चलते बहुत दूर निकल कर आ गए कि हम लोग तकरीबन तकरीबन बहुत दूर आ गए, है ना।
चलिए फिर कुछ कुछ चीजें मुझे आपसे पूछनी है। Important coach formula, important coach pro formula, ये सब हो गया था। आज की कक्षा हम इस क्वेश्चन के साथ शुरू करेंगे। देखते हैं सबसे तेज कौन बच्चा आंसर देगा। जितने बच्चे देख रहे हैं लाइक शेयर खतरनाक तरीके से, है ना। हाँ, होमवर्क वाले क्वेश्चन में आपको फाइट करनी है। We have a Telegram channel on which you can discuss your doubt as well as these homework question that I gave you, और इनके बाद आपस में कहीं ना कहीं पहुंच सकते हैं, है ना। तो होमवर्क क्वेश्चंस को भी उतनी शिद्दत से ट्राई करना है, और नहीं हो पाए तो we have a Telegram channel, description में मिल जाएगा, और वीडियोस के लिंक में अभी लगा हुआ नहीं है, ठीक है। तो वैसे तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वो TELEGRAM, और वीडियो के, आ, चैनल के पूरे के पूरे इंट्रो में वो TELEGRAM है, उसको ज्वाइन कर लो। उसके बाद वहां से डाउट डिस्कशन ग्रुप में चले जाओ, और वहां पे आपस में बच्चे क्वेश्चन वोश्चन को सॉल्व कर रहे होते हैं, कुछ कुछ कर रहे होते हैं, कुछ बना रहे होते हैं चीजों को। देखते हैं इसका सबसे तेज और सबसे सटीक आंसर कौन देगा। हमें दो चीजों का ध्यान रखना है, है ना, क्वेश्चन सही कौन कर रहा है और कौन जल्दी कर रहा है, दोनों चीजें हमारे लिए मायने रखती हैं, और उन्हीं को हम लोग साक्षी मानकर क्वेश्चनों को साक्षी कर देते हैं। आशीष प्रणाम भाई। समैया बानू कह रही है सी आंसर है जी, बहुत बढ़िया। अधिरुचि जायसवाल कह रही है ए आंसर है। ओके अधुरुचि जायसवाल, आपने रिवीजन तो किया लेकिन आपने कंसेप्ट ध्यान से नहीं देखे। और समैया बानू, इन्होंने सबसे तेज आंसर दिया, इन्होंने कंसेप्ट भी ध्यान से देखे। लास्ट टाइम एक मार्क्स से रह गई थी, बट ग्रेजुएशन का लेवल भी टच कर देना। अरे अकेडमीज आग लगा देंगे, टेंशन क्या ले रहे हो, ठीक है, बोल दिया तो बोल दिया, ठीक है। चलो भाई सॉल्यूशन यहां आ जाओ। पहली दिक्कत क्या है कि सर आपने लिखवाया था अगर किसी complex number का मॉडुलस वन है तो one plus z upon one plus z conjugate, कोई किताब में फॉर्मूला मिला? सच्ची बताओ नहीं मिलेगा, है ना। होता तो रिजल्ट ही है, लेकिन बनाया हमने भाई कोच प्रो कंसेप्ट, तो ये हमारा जेड ही हो जाता है। तो यहां पर वन वन होना अनिवार्य है, तो हमारा यहाँ पे टू टू है, हमने दोनों तरफ दो से भाग कर दिया, दो से भाग कर दिया, इधर एक आ गया, इधर दो से भाग किया ये आ गया, इधर दो से भाग किया ये आ गया, है ना। अब हमारा ये complex number one plus z upon one plus z conjugate, one plus z और वन प्लस जेड कॉन्जुगेट ये आ गया। हाँ सर जी, जेड का मॉडुलस वन है, बिल्कुल वन है, रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर प्लस वन बाई टू का स्क्वायर सारी दुनिया जानती है, एक बटा चार और तीन बटा चार एक आ गया, A square plus B square one होता है तो one plus z upon one plus z conjugate z ही होता है। तो सुमैया बानू ने सबसे तेज सबसे सटीक आंसर दिया है, और अधुरुचि जायसवाल ने उसके नीचे आंसर दिया लेकिन छोटी सी गलती कर दी, गलती कर दी, गलती हो गई। I promise you to crack this exam. अरे आपको प्रॉमिस यू हैव टू भाई, you don't have any other option, you have to give your best. Exam exam तो सब होते चले जाएंगे लाइन से। चलिए बच्चा पार्टी, अब आप मेरे को यहां पर सुनेंगे, देखते हैं कौन बच्चा इसका आंसर देगा। कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन एक ज्योमेट्री को भी दर्शाता है। देखते हैं आज के क्लास में कौन इस क्वेश्चन को चीर फाड़ करके फोड़ेगा।
बच्चों मैं फिर बोल रहा हूं, सिलेबस कराने से सिलेक्शन आपका नहीं होगा, है ना। कुछ बच्चे TELEGRAM पे लगते हैं कि भाई क्या सर सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, सिलेबस कब तक कंप्लीट होगा। मेरे भाई हर चैप्टर के मैं तीन तीन लेक्चर दे लूं, तकरीबन तकरीबन 25 के आसपास आपके चैप्टर है, 75 क्लास में खत्म। लेकिन उसमें से आपको कोई मतलब कोई हेल्प नहीं मिलेगी मेरी तरफ से। ऊपर ऊपर से कंसेप्ट बना के मैं खत्म कर दूं, आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। तो देखो समय लगेगा, लेकिन हाँ एक चीज की श्योरिटी है, अगर आपका पेपर, वैसे तो देखो पेपर जा रहा है सितंबर के बाद ही, जितना मेरी इंफॉर्मेशन में आ रहा है अक्टूबर नवंबर ही जा रहा है, जो कि मेरे को पता लग रहा है जहां जहां से इंफॉर्मेशन निकल कर आ रही है। इनकेस पेपर जल्दी होने, होता है, मैं तो नहीं लगता मेरे को, तो फिर हम लोग क्लासेस को चार चार घंटे की करेंगे, कुछ ना कुछ तो करेंगे यार हम लोग, ठीक है। हाँ चलें, बताइए भाई प्यारे बच्चों, बताओ कौन बताएगा, कौन बताएगा। अगर आप कल का लेक्चर देख के आएंगे तो आपके लिए बहुत बहुत आसानी हो जाएगी। हेमंत दनोतिया ने आंसर दे दिया है सी, और बच्चे मशक्कत कर रहे हैं। चलिए मेरे साथ जुड़िए। हाँ देखिए, आप लोग जानते हैं z एक complex number है, यस सर जी, जो कि x प्लस आयोटा y होता है। आप इतने बड़े हो गए हैं कि आप ये सारी छोटी छोटी चीजें यहां पे ना लिखें, मैं लिखता हूं ताकि आप कनेक्ट कर पाए। जो लाइन की इक्वेशन है उसमें से आयोटा कॉमन ले लूं तो क्या बचेगा, z कॉन्जुगेट माइनस z। कल की क्लास में अगर आप होंगे तो मैंने ये टू वाई लिखवाया था। देखो भाई मुझे ना जाना नहीं चाहिए वैसे, क्योंकि मेरा समय खराब कर रहा है, लेकिन z conjugate minus z into iota two y, क्या स्टार भी लगा हुआ है? हाँ। अगर ये सब चीजें आप नहीं करोगे ना पेपर में, तो फिर आपका पेपर समय लेगा, और समय लेगा फिर वो टाइम में होगा नहीं। आपको शार्प होना ना। देखो मैं इससे आसान क्या दूं तुम्हें, बताओ क्या दूं इससे आसान तुम्हें, मुझे बताओ तो सही कि ये दे दो, है ना। तो आपको कम से कम भाई जो पढ़ा रहा हूं वो तो पढ़कर आओगे ना, ठीक है। ये कितना दे रखा था, पांच, तो टू वाई बराबर पांच, यानी वाई बराबर पांच बटा दो, एक स्ट्रेट लाइन आ गई। ये वैल्यू टू वाई होती है और वो पांच दे रखा है, तो टू वाई बराबर पांच, वाई बराबर पांच बटा दो, वाई बराबर पांच बटा दो एक लाइन होती है जो क्या नाम है एक्स एक्सिस के पैरेलल होगी, ये रही वाई बराबर पांच बटा दो। बहुत अच्छी बात सर जी, ठीक है। इसमें, इसमें इस वाले complex number का रिफ्लेक्शन पॉइंट ये है, ठीक है, जेड टू का ये रिफ्लेक्शन पॉइंट है, तो यार ले जेड टू इधर है और ये इसका रिफ्लेक्शन है, ये रहा भाई Z two. Z two, Z two में एक बात सुनो, मेरा एक बहुत अच्छा बहुत बढ़िया मित्र है जिसका नाम है जीतू, उसने इतने नंबर चेंज कर लिए हैं अपने, इतने नंबर चेंज कर लिए हैं, जीतू सेव कर लिया, जीतू सबसे नया नंबर सेव कर लिया, जीतू सबसे पुराना नंबर सेव कर लिया, जेड भी सेव कर लिया, और लास्ट टाइम में आके अब ऐसा जे टू ये भी कर लिया मैंने, और अब मेरे को जो नंबर सेव करना पड़ रहा है उसका जेड टू इस नाम से सेव करना पड़ रहा है, तो इतने नंबर चेंज कर लिया उसने, बस ऐसी याद आया मैंने बता दिया आपको। जेड टू, जेड टू बोलिए एक्स प्लस आयोटा वाई, पॉइंट बोलिए एक्स कॉमा वाई, ये वाला z1 है, z1 कितना दे रखा है, वन प्लस आयोटा। तो ये ब्रैकेट क्यों लगा रहा हूं मैं, वन प्लस आयोटा है ना, तो पॉइंट्स हो गए वन कॉमा वन। अब आप मुझे बताइए, आपसे एक्स वाई पूछ रहा है, अरे मेरे भाई यहां देखिए ध्यान से, ये वन डायमेंशन लाइन है, स्ट्रेट लाइन पढ़ाऊंगा तो और अच्छे से क्लियर होगा। इस वन डायमेंशन लाइन पे y हमेशा वही रहेगा जो है, कितना है y, पांच बाई टू, y हो गया सर पांच बाई टू। ये लाइन इसके परपेंडिकुलर है, यानी ये x बराबर है, इस पे x कितना हो गया, ये वन हो गया। अरे हाँ, तो हमें ये देखो ना x वन हो गया, तो इस पे x वन है, ये इस लाइन की इक्वेशन x इक्वल टू वन है और इसकी y equal to five by two है। अब हमें उसकी इमेज चाहिए। आप लोगों ने मिड पॉइंट नहीं पढ़ा, कोई बात नहीं, सुनिए ध्यान से। अगर ये पॉइंट है और ये पॉइंट है, ये मिड पॉइंट होता है तो this plus this by two होता है। हम फास्ट अप्रोच से करें तो आप इसका डबल करके इसको माइनस कर दीजिए, ये निकल जाएगा। वन का डबल करिए टू, टू में से वन गया, एक्स आ गया वन। फाइव बाई टू का डबल करिए फाइव, फाइव में से वन गया फोर आ गया, यानी मिड पॉइंट फॉर्मूला लगा दिया। क्या लगा दिया, मिड पॉइंट फॉर्मूला। तो x की वैल्यू वन, y की फोर आ गई, तो z2 आ गया one plus four iota. What is the answer, one plus four iota, one plus four iota. दूसरी भाषा में अगर आपको समझना है, ठीक है, हाँ, दूसरी भाषा में अगर आपको समझना है बच्चा पार्टी, ये सुन लीजिए। जो वन डायमेंशन लाइन होती है, जो x बराबर और y बराबर होती है, और उनमें कभी भी ऑब्जेक्ट या इमेज के बारे में बात करें तो जो लाइन है y बराबर फाइव बाई टू, तो आपका जो पॉइंट है जिसकी आप इमेज या ऑब्जेक्ट बना रहे हो, तो लाइन में क्या है y बराबर फाइव बाई टू, तो इसका x सेम आएगा, x वन है तो वहां पे डायरेक्ट x को वन लिख दीजिए। और जो इसका y वाला होगा इसका डबल करिए, फाइव बाई टू का डबल, दो से दो कैंसिल, पांच, पांच में से एक गए, चार आंसर आ जाएगा। ऐसे भी कर सकते हैं आप लोग। So the right answer of the question is one plus four iota. किसी भी बच्चे ने इसका सही आंसर नहीं दिया, नहीं दिया, नहीं दिया। Not even a single student in this class जिसने इसको सही करा हो। कोई बात नहीं, गलतियों से सीखते हैं बच्चे, सीख लिया, सीख लिया। और चीज सिखाऊं आपको, यहां देखिए, अगर आपकी लाइन की इक्वेशन ऐसे आ जाए, x बराबर सेवन बाई थ्री, दोबारा सुन लो, या सेवन ही लिख लो, सेवन बाई थ्री लिखो ना, क्यों दिक्कत है। वैसे तो x ऐसे बनेगी, मैंने आपके लिए बनाया। और इमेज पूछे वन डायमेंशन में, क्या पूछे, इमेज, तो y वाला कोऑर्डिनेट सेम रहेगा। यहां पे लिख लो, यहां लिख लो, ये मान लो करो बंद, ये लिखा है आ, क्या नाम है, टू कॉमा माइनस वन, तो इसका y वाला कोऑर्डिनेट सेम रहेगा, कितना, माइनस वन। और x वाले कोऑर्डिनेट में इसका डबल करके इसको माइनस कर दो, इसका डबल करोगे सात दूनी चौदह बटा तीन, और ये माइनस कर दो, तीन दूनी छह, आठ, चौदह में से छह गए, आठ बटे तीन। तो आप इस तरीके से और रैपिड वे में इमेज वगैरह वन डायमेंशन में निकाल सकते हैं।
ठीक है, वन डायमेंशन में निकाल सकते हैं। तो ये छोटी छोटी चीजें जब हम ज्योमेट्री पर पहुंचेंगे तो हम इसके बारे में बात करेंगे। बच्चा पार्टी, आपके पेपर में सबसे ज्यादा बार आने वाला क्वेश्चन ये है, कौन कौन से एग्जाम में आया? DSSSB, KVS, UPTGT PGT, यानी आपके इन सभी परीक्षाओं में ये प्रश्न पूछा गया है। अब इसका आंसर छोटा तो है नहीं, ये बात सत्य है, आंसर बड़ा है। फिर ये क्यों पूछ रहा है? क्योंकि आंसर फिक्स है। आंसर क्या है बच्चा पार्टी? फिक्स है। ध्यान से देखना, हम इस क्वेश्चन को करेंगे नहीं। मैं इस क्वेश्चन से बेहतर आपके सामने तीन क्वेश्चन, दो क्वेश्चन लेकर आया, एक और एक। समझ लीजिए दोनों आपके पेपर के हिस्से हैं, समझ लीजिए ये क्वेश्चन दोनों आपके पेपर के हिस्से हैं। अब आपको इसको करने में मजा आएगा, क्यों? अगर आप इसको सही करोगे तो आपके दो क्वेश्चन सही होंगे, दो क्वेश्चन सही होंगे तो कहीं ना कहीं लगता है कि अगर मेहनत ज्यादा भी हो रही है प्रश्न करने में, कोई बात नहीं सर जी, देखा जाएगा, है ना। तो complex number में कभी भी नंबर ऑफ सॉल्यूशंस पे या इन पर क्वेश्चन आता है तो कैसे किया जाता है? ऑल आईज ऑन मी, सारे बच्चे सामने देखेंगे। सॉल्यूशन कह रहा है, सारे बच्चे ध्यान से, कि अगर z square iota z conjugate के बराबर है और z1 z2 z3 इसके नॉन जीरो रूट्स है, नॉन जीरो सॉल्यूशन है, तो आपसे z1 z2 z3 के ऊपर कुछ दो तीन क्वेश्चंस कराए गए हैं, है ना। कोई बात नहीं, हमने कहा बड़े आराम से करने की हम लोग कोशिश करेंगे। Z आप लोग जानते हैं, अगर z x plus iota y, तो आप लोग जानते हैं z कॉन्जुगेट क्या होगा, x माइनस आयोटा y, और उसकी आयोटा से मल्टीप्लाई करोगे, आयोटा से मल्टीप्लाई करना, iota square minus one minus minus plus y plus iota x हो जाएगा। यस सर जी, z का स्क्वायर वो भी आपने हमें लिखवाया था, z का स्क्वायर करेंगे x square minus y square plus two x y iota. अगर ये सब आपके दिमाग में चलता है तो आपकी कैलकुलेशन बड़ी अच्छी है, आपके दिमाग में कंसेप्ट घूमते हैं और आप उन्हें क्लिक कर पाते हैं। अगर दिमाग में नहीं चलता तो आप कहीं ना कहीं थोड़ा सा फास्ट बनिए maths के अंदर, क्योंकि ये सब बातें मैंने लिखवा दी, जाके चेक कर सकते हो। तो कह रहा है जेड स्क्वायर, जेड स्क्वायर क्या है बच्चा, देखो टाइम लगेगा थोड़ा सा और समझने की कोशिश करना एक बार में। जेड स्क्वायर ये आ गया इज इक्वल टू किसके, iota z conjugate, iota z conjugate y plus iota x. अच्छा आप लोग मुझे ये बताएं, complex number आर्गेंड प्लेन में किसको रिप्रेजेंट करता है? Anyone in the comment section, a complex number z is equal to a plus iota b represent किसको करता है आर्गेंड प्लेन में? पहले आप ये लोग ये लिखें सामने मेरे, जल्दी जल्दी। complex number आर्गेंड प्लेन में किसको रिप्रेजेंट करता है? Do it fast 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 fast, जल्दी।
एक complex number Argand plane में किसको रिप्रेजेंट करता है भाई, मुझे तो पता लगना चाहिए। पॉइंट, शाबाश, है ना, पॉइंट को सर। तो यार एक complex number दूसरे complex number के बराबर, एक पॉइंट एक पॉइंट के बराबर, और अगर एक पॉइंट तीन कॉमा चार है तो वो तो तीन कॉमा चार के ही बराबर होगा। एक्स का तीन वाई का चार, ये रहा तीन कॉमा चार, तो तीन कॉमा चार ये रहा। तो अगर कभी भी दो complex number बराबर होते हैं, मतलब दो पॉइंट बराबर है, दो पॉइंट बराबर है, तो एक्स कोऑर्डिनेट एक्स के बराबर, वाई कोऑर्डिनेट वाई के बराबर। इसको हम अपनी भाषा में ये कहते हैं कि रियल पार्ट रियल के बराबर, इमेजिनरी इमेजिनरी के बराबर। एक चीज और याद रखेंगे, कभी भी complex number किसी से छोटे बड़े नहीं होते। कहीं पर ऐसा लिखा हो मना कर देना, complex number can't be compare. क्यों कंपेयर नहीं कर सकते? अरे एक पॉइंट है, पॉइंट को पॉइंट से कैसे कंपेयर करोगे? दोनों कम से कम कंपैरिजन के लिए कोई लेंथ तो होनी चाहिए। पॉइंट की तो लेंथ जीरो होती है, जीरो लेंथ को कैसे कंपेयर करेंगे यार? हाँ, तो कंपेयर अगर करना है तो आप मॉडुलस को करो, complex number को नहीं। complex number बस एक दूसरे के इक्वल होते हैं। अगर complex number एक दूसरे के इक्वल होते हैं तो रियल पार्ट रियल के बराबर, इमेजिनरी पार्ट इमेजिनरी के। So what is the real part? X square minus y square equal to y, ठीक है। And what is the imaginary part? Imaginary part is two x y is equal to x. एक गलती जो बच्चे बहुत सारी करते हैं, ध्यान से सुने मेरी बात प्यारे बच्चों, ब-, बहुत छोटी छोटी चीजें आपको सिखाता हूँ जहाँ से आपके पेपर में चीजें खराब ना हो जाएँ। कहीं कहीं पर ये क्वेश्चन आ गई है ना, अब बच्चे क्या करते हैं जल्दी जल्दी में, एक एक्स से एक x cancel, x is equal to one, कोहराम मचा दिया, देखो सर हमने सॉल्व कर दिया, बस सॉल्व कर दिया, खराब कर दिया क्वेश्चन को। What is the degree of the equation? The degree is two. Two का मतलब हाईएस्ट पावर डिग्री जिसे कहते हैं। जिस इक्वेशन की जितनी डिग्री होती है उतने रूट्स निकलते हैं, यानी इसके दो सॉल्यूशन निकलने चाहिए थे। एक्स से एक्स काट दिया, एक्स बराबर एक, या तो एक ही सॉल्यूशन निकला, कौन सा? एक्स इक्वल टू वन। दूसरा सॉल्यूशन कहां गया सर? तुम खा गए शायद। सर हम नहीं खाए। अरे खा गए थे, तुमने काट दिया। सर काटना नहीं था, नहीं इधर बुलाना था, इधर बुला के कॉमन लेना था, कॉमन लेना था, यानी x equal to zero, x equal to one. देखो दो सॉल्यूशन दिख रहे हैं, हाँ। तो सॉल्व करते टाइम आज के बाद कान के ऐसे करके कान पकड़ लेना कि सॉल्व करते हुए आज के बाद कभी भी सॉल्यूशन निकालते हुए कभी भी वेरिएबल को वेरिएबल से कट नहीं करेंगे। क्या करेंगे? कॉमन लेंगे, ठीक है। हमारे पास दो इक्वेशन आ गई, रियल पार्ट रियल के बराबर, इमेजिनरी इमेजिनरी के। यहां से कुछ सॉल्व नहीं कर सकते, एक इक्वेशन दो वेरिएबल और डिग्री भी अलग अलग, भागो यहां से कुछ सॉल्व नहीं हो रहा। एक्स से एक्स काट दें, एक्स से एक्स काट दें, अभी तो सिखाया है, कान पकड़ लो, नहीं काटना सर। कभी भी सॉल्व करते हुए वेरिएबल कैंसिल नहीं, कॉमन लेंगे। इधर आके एक्स को कॉमन ले लीजिए, two x y minus x equal to zero, x को कॉमन ले लिया, two y minus one equal to zero, x equal to zero एक केस निकल कर आया और y is equal to one by two एक केस निकल कर आया। तो यहाँ पे दो वैल्यू आ गई। अब हमने यहाँ से केस बनाने शुरू करे। केस फर्स्ट, When x equal to zero, देख लो कितनी बढ़िया चीज पढ़ा रहा हूँ। When x equal to zero, अब x इक्वल टू जीरो रख के y कैसे निकालें, ये रहा x इक्वल टू जीरो, इसमें रखो ना भाई, इसको कैसे सुना सुना कर रखा है, x को जीरो रखा, जीरो माइनस का y स्क्वायर बराबर y, क्या y से y कट कर दें, नहीं बे पाप लगेगा, इधर ले जाओ, y plus y square equal to zero, कितना कॉमन ले लें y, y कॉमन ले लिया, one plus y equal to zero, y का आंसर y इक्वल टू जीरो और y इक्वल टू माइनस वन। बहुत बढ़िया सर जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, मजा आ गया। साइड में एक ऐसे करके डंडा खींचो, ठीक है, ये बनेगा क्या भाई, case second. Sir case second किस लिए, केस सेकंड किस लिए, when y equal to one by two, when y is equal to one by two, जब y वन बाई टू होगा, रख दें इसके अंदर, इसी में तो रख के x मिला था, x को इसमें रखा तो y के मिले, y को वन बाई टू रख देते हैं, x square one by two का स्क्वायर एक बटे चार, वन बाई टू, हाफ और क्वार्टर थ्री बाई फोर, दिल खुश सा हो गया क्या हाफ और क्वार्टर सुन के, बहुत पिटोगे, अंडर रूट कर दो, x equal to root three by two minus root three by two. Sir ये क्या हो गया, ये हमारे आंसर आ गए। आपने जो complex number लेट किया था वो x plus y iota y let किया था, है ना। तो आइए लिखते हैं, जब x जीरो तो y जीरो, तो पहला complex number zero plus zero iota, भाई x और y की जगह लिख दो जीरो और जीरो, फिर x जीरो तो y minus one, zero minus iota. तीसरी x is root three by two तो y half, root three by two तो y हाफ, और तीसरा x is minus root three by two तो y half, minus root three by two तो y हाफ प्लस का हाफ। ये हमारे पास निकल कर आया। तो पहले तो ये बताइए सारे बच्चे सामने देख के, जो आपके काम की चीज है बच्चा पार्टी, बहुत ध्यान से, never ever ignore these types of question. जो टाइम ले रहे हैं ना वो आपको बहुत कुछ सिखा रहे हैं, उसमें क्लियरिटी बढ़ रही है आपकी, ठीक है। हाँ ध्यान से देखिए, अब मैं आपसे अगर एक चीज पूछूँ तो कमेंट सेक्शन में वही लिखना। पहली चीज क्या ले, how many solution of the equation are possible, इस समीकरण के कितने हल हैं। How many solution of the equation are possible, इस समीकरण के कितने हल हैं, जल्दी से आंसर दीजिए। How many solution of the equation are possible, इस समीकरण के कितने हल हैं, जल्दी आंसर दो भाई। How many solution of the equation are possible, how many solution of the equation are possible, इस समीकरण के कितने हल हैं। Do it, do it, do it, बोलो भाई, बोलो भाई। मिशन DSSSB 2024 चार, आज के बाद अपने भेजे में डाल लीजिए ये बात, क्या, there are four solution, याद रखोगे आज के बाद? फिक्स आंसर है। कैसे याद रखना है सर? कभी भी complex number की क्वाड्रेटिक इक्वेशन देखो, कॉपी पे लिख लो, कोई नहीं बताएगा तुम्हें इतने डीप में जाके। और तुम टीचर बनने वाले हो, पेपर बढ़िया ही आएगा तुम्हारा, है ना। DSSSB लेवल की तैयारी चल रही है, यूपी टीजीटी, केवीएस, बीपीएससी वगैरह को ऐसी फाड़ दोगे। दोबारा लिख लो, कभी भी complex number की क्वाड्रेटिक इक्वेशन देखें, मतलब z वगैरह का स्क्वायर कहीं भी हो, है ना, और पूछे उसके कितने सॉल्यूशन, कितने solution, so there are always four solution. एक चीज और सुनो, उन फॉर्म में एक जीरो आएगा, जीरो प्लस जीरो आयोटा को पागल बना रहा है भाई, इतना क्यों डीप में जा रहा है भाई, जीरो ही लिख देना। हाँ, तो how many non zero solution of the equation are possible, how many non zero solution of the equation are possible? Total बोलिए चार सॉल्यूशन। नॉन जीरो सॉल्यूशन बोलिए जल्दी, नॉन जीरो सॉल्यूशन तीन, वो बात की बात है, ठीक है। टोटल सॉल्यूशन चार, नॉन जीरो सॉल्यूशन तीन निकल कर आ गए। ठीक है सर जी, ये बात हमारे पास आ गई। तो बताना जो आपके पेपर में आया था ये क्वेश्चन, इसके कितने सॉल्यूशन, रूट्स, आंसर बताइए अपने इस क्वेश्चन का जल्दी से। अब ये बुक के अंदर बहुत बड़ा है, जो अभी अभी आपने किया वो सब कुछ इसके अंदर होगा। सॉल्व करोगे, ये निकालोगे, जेड निकालोगे, तो कंपेयर करोगे, रियल को रियल, इमेजिनरी को इमेजिनरी, सब सॉल्व करोगे, फिर सॉल्यूशन निकलेंगे। बताइए इसके कितने रूट्स है, कितने सॉल्यूशंस हैं। I have taught you all this in quadratic equation that root is refer the same as solution और solution roots और क्या था हमारा हल, सॉल्यूशन रूट्स और वेल, क्या था हमारा सॉल्यूशंस बोलते थे उसको, रूट्स बोलते थे और जीरोस, जीरोस बोलते थे, है ना। यहाँ पे जीरोस यूज नहीं कर सकता क्योंकि आयोटा में निकल रहा है, तो रूट्स बोल रहा है बस। चार आंसर पे टिक कर दो। क्वाड्रेटिक इक्वेशन complex number में आ रखी है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन complex number के अंदर आ रखी है। बिना टाइम खराब करे डायरेक्ट खत्म हो गया। समझ में आया? मगज में आया? अभी आया कुछ मगज में? ठीक है, अब इस क्वेश्चन को पढ़ लो। कह रहा है Z1, Z2, Z3 इसके नॉन जीरो रूट्स हैं। नॉन जीरो रूट्स मतलब जीरो के अलावा वाले, जीरो के अलावा तुझे तो भाई जीरो हो गया, तो Z1 बोलिए माइनस आयोटा, Z2 बोलिए root three plus iota by two, और Z3 बोलिए minus root three plus iota by two. तो ये रहे हमारे तीन नॉन जीरो रूट्स। तो पहले पार्ट में इनका सम करा रहा है, आइए इनको जोड़ देते हैं। Minus root three by two से root three by two cancel, iota by two iota by two iota, iota में से माइनस आयोटा गए शून्य है। तो ये रहा इसका आंसर। लेकिन इतनी मशक्कत तब करेंगे जब रूट्स के साथ खेला खेला जाएगा, है ना। इतनी मशक्कत तब करेंगे जब रूट्स के साथ खेला खेला जाएगा।
Are you getting? हाँ जी, ये वाला आपका उसी का होमवर्क है, इसको आप लोग होमवर्क में कर लेंगे। वही Z one Z two Z three multiply कर लेना, ये देख लेना प्योरली रियल है या नहीं है। मैंने आपके सामने एक बात रख दी, अगर कभी भी complex number की क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो तो उसके रूट्स चार होते हैं। दोबारा सुनेंगे मेरी बात, फिर उस चीज का खंडन भी करूँगा मैं, अभी मेरी बात को ध्यान से सुनना, उस चीज का खंडन भी करूँगा मैं। आपके सामने एक क्वेश्चन आ रहा है, फिर एक डेफिनेशन हम लोग तैयार करेंगे। क्वेश्चन कहां आ रहा है सर? ये आ गया आपके सामने, संभालिए संभालिए बाबू, समझो इशारे। गुरुजी, अरे गुरुजी पुरुजी ना बोला करो भाई, सूरज, हाँ COACH SIR नाम है हमारा, कोच ही, गुरुजी पुरुजी से तो बहुत ज्यादा, और हम तुमसे फिर कह रहे हैं हम तुम साथ साथ है ना, हाँ आप दिल से सम्मान करते हैं, इतना ही काफी है। पूरा tgt pgt का सिलेबस पढ़ा दीजिएगा, आपका टीचिंग स्टाइल बहुत ही अच्छा है। सूरज tgt pgt भाई बिल्कुल पढ़ा नहीं रहे हम, लेकिन आप फिर मेरी बात सुनना, अगर आप चाहोगे या किसी सिस्टम में चाहोगे कि भाई दो दिन में तीन दिन में चैप्टर खत्म करके आप उसमें महारथी बन जाएँ, तो फिर आपकी उपेक्षाएँ गलत हैं। देयर आर मैनी स्टूडेंट जो पहले से ही बहुत अच्छे होंगे, तो उनको उन दोनों दो तीन दिन की क्लासेस देख के कुछ खास मिलेगा ही नहीं, तो उनका तो वैसे ही निकलना है पेपर, क्योंकि उनको पहले से बहुत पता है, तो उनको इन फर्क भी नहीं पड़ रहा। लेकिन जिनको सच में पेपर क्लियर करना है, जो seventy percent, eighty percent, fifty percent या टेन परसेंट नॉलेज रखते हैं, तो उनको तो भाई अपने अंदर इंप्रूव करने के लिए समय देना पड़ेगा। खेला होबो, what a explanation sir जी, धन्यवाद। जल्दी से आंसर दीजिए सर। यहां पे तो चार चार मिला ही नहीं, आपने तो बोला था complex number में क्वाड्रेटिक बने तो लिख देना, अरे complex number में क्वाड्रेटिक बने बशर्ते कि कहीं भी मॉडुलस यूज ना हो। देख रहे हो कितनी अच्छी बात सिखाई मैंने। तो अब दोबारा उस चीज को सुनिए, complex number में क्वाड्रेटिक इक्वेशन बने, स्क्वायर बने और कहीं पर भी मॉडुलस जेड यूज ना हो रहा हो तो चार सॉल्यूशन। अब वो इसकी डेफिनेशन तैयार। complex number में कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बने और कहीं भी मॉडुलस यूज ना हो रहा हो, चार सॉल्यूशन तो लिख सकते हैं। फिर भी मैंने आपको सॉल्व करना सिखा दिया है, ये रहा। और complex number के अंदर क्वाड्रेटिक इक्वेशन बने लेकिन मॉडुलस यूज हो रहा है तो you have to solve this equation. देखते हैं कौन बच्चा आंसर देगा। प्रतीक सिंह ने आंसर दिया है टू। देख रहे हो आज तो आप लोग गलत आंसर पे पैर रख दिए हो भाई, यानी गलत गाड़ी में सवार हो गए, या फिर कोई आज टक्कर का मिला है। बताओ बताओ बताओ, कोई आज टक्कर का मिला है? सर जी हमें तो ये सब सिखाया ही नहीं, हमें तो complex number में पहले दिन ये सिखाया मॉडुलस, फिर आर्ग्यूमेंट, और फिर ये, फिर मॉडुलस की प्रॉपर्टी, आर्ग्यूमेंट की प्रॉपर्टी, ओमेगा पे कूद गए, पोलर फॉर्म, डीमॉर्विस, खत्म चैप्टर सर हमारा तो। अबे ये आता है, तुम पेपर तो उठाओ अपना एक बार, सेकंडों में करना है क्वेश्चन।
पंकज सिंह पटेल कह रहे हैं एक सॉल्यूशन होगा। दीपू तिवारी कह रहे हैं दो होगा। प्रतीक सिंह कह रहे हैं पाँच होंगे, पाँच। आइए आइए सब ताजा माल टोकरी में। देखो जरा, पता है आप बोलते हो ना कि ये ताजा माल टोकरी वाला सा अच्छा लगता है, ये एक लड़के की रैप है, उसका नाम है कर्मा। आपने सुना भी होगा अगर आप संगीत वंगीत सुनते होंगे तो कुछ मेरे, मेरे को, मैं संगीत बहुत ज्यादा सुनता हूँ, सॉन्ग्स वगैरह, तो उसमें इस बंदे का नाम है कर्मा, तो उसका ये रैप है, आप है ना, तो उसमें वो बोलता है आइए आइए सब ताजा माल टोकरी में, बीएससी भी छोड़ी मेरा मन नहीं लगता नौकरी में। तो वहाँ से ही ये लाइन मेरे को अच्छी लगी, ताजा माल टोकरी वाली, तो वो बस जबान पर आ जाती है तो कभी कभी चल जाता है। चलो भाई, देख रहे हो आप, हैं? हाँ जी देख रहे हैं, बहुत ध्यान से देख रहे हैं सर जी, देख रहे हैं, देख रहे हैं, देख रहे हैं। चलो भाई, है ना, चलो सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। Z square plus modulus z equal to zero के कितने रूट्स होंगे जो यहाँ पर सेटिस्फाई करेंगे, है ना। बहुत ध्यान से देखना। हमने z को लिया x plus iota y, तो मॉडुलस z क्या होगा, अंडर रूट के अंदर x square plus y square. बहुत बढ़िया। Z square को हमने माइनस मॉडुलस z लिख दिया, उधर चला गया। Z square x square minus y square plus two x y iota, जानते हैं ना आप लोग, माइनस मॉडुलस z ये आ गया, उधर कोई भी नहीं है तो जीरो आयोटा, कोई भी नहीं है तो जीरो आयोटा, भाई क्या करोगे, है ना। हाँ बहुत बढ़िया। रियल पार्ट रियल के बराबर x square minus y square minus under root x square plus y square, real part real के बराबर हो गया। हाँ सर जी, इमेजनरी इमेजनरी के हो गया, इमेजनरी क्या है टू एक्स वाई, इधर इमेजनरी जीरो के बराबर, यहाँ से दो केस निकले, जीरो बटा दो जीरो, यहाँ तो एक्स जीरो या वाई जीरो, केस बनने शुरू, केस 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 बनने शुरू। केस से एक शायरी भी याद आई है, जब खत्म हो जाए मुझे याद दिलाना, याद दिलाना मुझे, बहुत बढ़िया बहुत सुंदर शायरी है। केस से याद आया, केस आपको केस से कैसे याद है देखते हैं। केस वन में एक्स जीरो, केस टू में वाई जीरो, देखते रहना देखते रहना कि एक्स को जीरो रखा, जीरो का स्क्वायर जीरो, क्या बचा खाली माइनस वाई स्क्वायर, जीरो का square zero, y square within modulus, ओ वाई स्क्वायर अंडर रूट के अंदर, स्क्वायर से अंडर रूट कैंसिल होता है तो वाई नहीं मॉडुलस वाई आता है, है ना, बताया भी मैंने क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अंदर, क्योंकि रूट एक्स फंक्शन जो होते हैं वो ऑलवेज पॉजिटिव होते हैं, तो अंडर रूट के अंदर कभी भी एफ एक्स का स्क्वायर आ जाए तो स्क्वायर से अंडर रूट कैंसिल, लेकिन आप एफ एक्स ना लिख के मॉडुलस एफ एक्स लिखोगे, क्योंकि रूट एक्स की जो रेंज होती है, रूट एक्स का ग्राफ ओनली पॉजिटिव होती है जीरो से इनफाइनाइट। हाँ सर ये आपने क्वाड्रेटिक में, अबे मैंने तुम्हें सब बता रखा है, मेरा तो वन ही आ रहा है, देखेंगे देखेंगे देखेंगे, सब देखेंगे, टेंशन क्यों ले रहे हो, सब तुम्हारे सामने होगा। एक्स को जीरो रखा, जीरो हो गया, minus y square zero, y square under root के अंदर, वाई स्क्वायर अंडर रूट के अंदर मॉडुलस वाई, और मॉडुलस हटता है वेरिएबल पर तो आपने सिखाया था प्लस माइनस, तो यहाँ पे माइनस लगा हुआ है, प्लस माइनस लग भी जाएगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये आ गया, प्लस माइनस इधर भी ले लेते हैं कॉमन, वाई कॉमन ले लेते हैं, माइनस के वाई प्लस माइनस वन आ गया, तो यहाँ से y इक्वल टू जीरो आ गया, y इक्वल टू वन आ गया, y equal to minus one आ गया। ओबे भाई बहुत सारे सॉल्यूशन निकल गए। ठीक है, हाँ सर जी यहाँ से समझ में आ गया। दूसरा y equal to zero, y equal to zero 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 किसमें रखें, कहाँ गई इक्वेशन, ये रही ना, y इक्वल टू जीरो इसमें रखते हैं, जीरो हो गया, जीरो हो गया, यहाँ बचा एक्स स्क्वायर, स्क्वायर के अंदर, स्क्वायर से अंडर रूट कैंसिल, मॉडुलस आ गया, प्लस माइनस एक्स आ गया, इधर आ गया x is equal to plus minus x आ गया, x common, x plus minus one, फिर x के बहुत सारे answer, x is equal to zero, x is equal to one, x is equal to minus one. हमारे पास छह आंसर आ गए। आइए इन छह के छह आंसरों को लिखते हैं। ठीक है, ध्यान से सुनिएगा सारे बालक, सुनिएगा ध्यान से, ध्यान से। एक्स जीरो तो वाई जीरो, तो एक आया zero plus zero iota, x zero तो वाई जीरो, दूसरा एक्स जीरो तो वाई वन, तो zero plus one iota, x zero तो y minus one, zero minus iota, x zero तो y zero, zero plus zero iota, x one तो y zero, one plus zero iota, और एक्स माइनस वन तो y zero, minus one plus zero iota. ये हमारे पास छह आंसर निकल के आ गए एक्स और वाई के। अच्छा, जीरो प्लस जीरो आयोटा को लिखने के लिए अपनी भाषा यूज कर लें, जीरो प्लस जीरो आयोटा को जीरो ही लिखते हैं, ठीक है सर जी। जीरो प्लस आयोटा को केवल आयोटा लिखते हैं, जीरो माइनस आयोटा को माइनस आयोटा लिखते हैं, जीरो प्लस जीरो आयोटा तो जीरो है, वो जीरो इंक्लूड हो तो गया, अब दस बार थोड़े लिखेंगे जीरो प्लस जीरो आयोटा, हाँ सर जी वो इंक्लूड है, तो यहाँ पे इसको बार बार लिखने की कोई जरूरत नहीं है। वन प्लस जीरो आयोटा को वन लिखते हैं और minus one plus zero iota को माइनस वन लिखते हैं। तो आंसर कितना आ गया बच्चा पार्टी, पांच। गलत, अरे नहीं सर पांच आ तो गया। इनमें से हमारे पांचों में से वन माइनस वन इस इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहे। क्यों नहीं कर रहे? वन का स्क्वायर वन और वन का मॉडुलस वन, एक और एक दो, दो is not equal to zero, गोली मार भेजे में माइनस वन, माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन, माइनस वन का मॉडुलस प्लस वन, एक और एक दो, नॉट इक्वल टू जीरो। बाकी के हमारे तीनों के तीनों इसको सेटिस्फाई कर रहे हैं। So the right answer of the question is not five, is three. तीन कौन कौन से? जीरो आयोटा और माइनस आयोटा, जीरो आयोटा और माइनस आयोटा। जल्दी से बताइए क्या कुछ समझ में आया? <laughs> देख रहे हो, तुम में से किसी ने भी, इवन एक भी बच्चे ने इसका सही आंसर छोड़ो, इसके आसपास भी नहीं पहुंच पाए थे तुम लोग, समझ रहे हो, इसके आसपास भी नहीं पहुंच पाए थे तुम लोग।
Got it. तो ये यार हैं कुछ भयंकर क्वेश्चन हैं पेपर के अंदर। तो मॉडुलस आ जाने से आपका चार आंसर नहीं आता। जब सेटिस्फाइड नहीं करते तो सॉल्यूशन निकलते क्यों है? क्या नाम है आपका? आयुष श्रीवास्तवा। एक बार आप ये बताएंगे आयुष श्रीवास्तवा करंटली आप क्या कर रहे हैं, तभी मैं आपका अच्छा आंसर दे पाऊंगा इस चीज का। क्योंकि अच्छा क्वेश्चन है, बात तो ठीक है। <laughs> सर हम मैथ में इतना मेहनत करते हैं, सॉल्व करके हमने पांच सॉल्यूशन निकाले और मेरे पेपर में ध्यान ही नहीं जाता, तो मैं तो पांच लगा देता। सर फिर निकलते ही क्यों है? समैया शेख कह रही हैं एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रोनियस सॉल्यूशन है वो आयुष। आयुष यहां देखो ध्यान से, here modulus is treated as the magnitude, that's why ये वैल्यू ये वैल्यू पॉजिटिव होगी। आफ्टर सॉल्विंग यहां पर हमारा x आ गया, x complex number का रियल पार्ट है and this can be positive and negative, that's why हमने यहां पर प्लस माइनस लगाया। तो जब यहां के अकॉर्डिंग जब वो आंसर निकाले तो इस इक्वेशन ने सॉल्व किए, लेकिन वहां पर वो सॉल्यूशन इसको सेटिस्फाई क्यों नहीं कर रहे, क्योंकि वहां पर ये सॉल्यूशन पॉजिटिव नेगेटिव हो सकते हैं, complex number का real part positive negative it's possible, but modulus of a complex number can't be negative. MSc passed, बहुत बढ़िया, ठीक है, चलिए कोई बात नहीं। हाँ चले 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 चले, square root of complex number, महफिल में उतरना पड़ेगा आप सब लोगों को। इसके ऊपर स्टार लगा लीजिए आप सारे बच्चे, ये भी आपके DSSSB के सारी परीक्षाओं के अंदर ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं, केवीएस वगैरह में सब में पूछे गए हैं, है ना। हाँ, मॉडुलस के ऊपर, अंडर रूट के ऊपर क्वेश्चंस पूछे गए हैं। केवीएस पीजीटी 2018 में भी square root of five plus twelve iota पूछा गया था। टीचर्स कहते हैं कि ऑप्शंस का स्क्वायर करके देख लो, yes it's a better thing, but paper वाला ना बेवकूफ नहीं है। 2018 की बातें अब जब आएंगी ना, हाँ चीर फाड़ कर देंगे पेपर के अंदर। सुनिए मेरी बात ध्यान से, मैं जो चीज सिखा रहा हूं आपको।
ध्यान से देखिए, अंडर रूट के अंदर ए प्लस आयोटा बी, कभी भी इसका अंडर रूट बोले, पहले तो सारे बच्चे अंडर रूट का जो आंसर होता है ना वो प्लस माइनस होता ही होता है भैया, यहां पर हम लोग मेंशन कर देंगे। हाँ सर जी बात तो ठीक है, है ना। complex number और complex number का अंडर रूट complex number निकलेगा, ठीक है। अधिरुचि जायसवाल हमने सही ऑप्शन दिया था, छोड़ो अब यहां देखो दिया था तो धन्यवाद, ठीक है। चलिए अब आप एक काम करेंगे, जैसे मैं याद करा रहा हूं वैसे जो भी अंदर complex number बंद है आप उसका मैग्नीट्यूड लिखेंगे, मॉडुलस लिखेंगे। क्या होता है, अंडर रूट में A square plus B square, उसमें रियल पार्ट को ऐड कर देंगे, ए को ऐड कर देंगे, दो से भाग कर देंगे, दो से भाग कर देंगे और फिर अंडर रूट लगा देंगे। बहुत खुशी की बात सर। यहाँ पे भी सेम सेम complex number का under root A square modulus A square, उसमें ए जोड़ दिया, दो से भाग कर दिया और अंडर रूट लगा देंगे, ठीक है। अगर प्लस आयोटा है तो प्लस आयोटा लगाएंगे, अगर माइनस आयोटा है तो माइनस आयोटा लगाएंगे। बाहर वाला plus minus is mandatory, bracket bracket. यही वाली चीज दोबारा लिखेंगे, complex number का मैग्नीट्यूड मॉडुलस, उसमें से ए प्लस किया था ना पहले, इस बार ए माइनस करेंगे, दो से डिवाइड करेंगे, फिर अंडर रूट पेल देंगे, ब्रैकेट को बंद कर देंगे। हो गया complex number का under root. Okay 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 okay, minus iota same यहां पर। तो ये complex number का तरीका है याद करने का, वेरी वेरी सिंपल। उसका मैग्नीट्यूड लिखिए, उसमें रियल पार्ट जोड़िए, दो से भाग करिए अंडर रूट। मैग्नीट्यूड लिखिए, रियल पार्ट घटाइए, दो से भाग करिए अंडर रूट। प्लस आयोटा है तो प्लस, माइनस है तो माइनस, बार प्लस माइनस, ठीक है। इस वाले क्षेत्र में इन दोनों को जोड़ने की कह रहा है, इससे ये कैंसिल, ये वाली चीज दो बार आ जाएगी, तो ये वाली चीज जब दो बार आएगी तो दो लग जाएगा इस अंडर रूट के आगे, है ना, ये वाली चीज, क्योंकि ये तो कैंसिल हो गया, ये चीज दो लग जाएगी, यहाँ पे दो लग गया, अब दो अंदर एंट्री मारेगा, दो अंदर एंट्री मारेगा तो अंडर रूट के अंदर आके चार हो जाएगा, दो से चार कटेगा, यहाँ पे दो आ गया और यहाँ पर दो आ गया, ये वाला यहाँ से हटा दीजिए, ये फॉर्मूला आपका है यहाँ पर बन गया। Twice, twice under root A square plus B square plus two A, सारा तामझाम अंडर रूट के अंदर, और इसमें माइनस आ गया तो ये कैंसिल, ये वाली चीज बन जाएगी दो बार, तो ये हो जाएगा iota twice under root A square plus B square minus two A. Screenshot ले लीजिए, बहुत जरूरी है, पेपर में स्पीड देगा आपको ये चीज।
आए कुछ क्वेश्चंस करें इसके ऊपर बेस्ड, आपके पेपर का ही कर लेते हैं। बेशक लोग बोलते हैं ऑप्शन का स्क्वायर से हो जाएगा, लेकिन ये कहाँ से करोगे, ये कहाँ से करोगे, और कुछ घुमा दे क्वेश्चन में ना, हालत खराब हो जाएगी तुम्हारी। Square root of five plus twelve iota, देखो बहुत आसान है। पहले इसका मैग्नीट्यूड लिखो, पांच और बारह का मैग्नीट्यूड तेरह, समझ गए ना तेरह क्यों लिख रहा हूं, पच्चीस, एक सौ चवालीस, वन सिक्सटी नाइन, तेरह। तेरह में पांच जोड़ दीजिए, रियल पार्ट दो से भाग कर दीजिए, तेरह में से पांच घटा दीजिए, रियल पार्ट दो से भाग कर दीजिए, प्लस आयोटा है तो प्लस आयोटा लगा दीजिए, यहां पर भी अंडर रूट लगाइए, यहां पर भी अंडर रूट लगाइए, ब्रैकेट बनाइए और बाहर प्लस माइनस लगा दीजिए। तेरह पांच अट्ठारह, अट्ठारह बटे दो नौ, नौ का अंडर रूट तीन हो गया। तेरह में से पांच गए आठ, आठ को दो से काटा चार, चार का अंडर रूट टू हो गया। आंसर आ गया प्लस माइनस ये रहा। तो इसके दो अंडर रूट निकल गए हमारे, थ्री प्लस टू आयोटा और minus three minus two iota. Minus three minus two iota कहीं है नहीं, three plus two iota is the right answer. और आप अपने ऑप्शंस का स्क्वायर भी कर सकते हैं अगर आपको स्क्वायर रूट फाइंड करना। आपके पास ए बी सी डी चार ऑप्शन है, आप इनका स्क्वायर करके देख लीजिए, जिस ऑप्शन का स्क्वायर फाइव प्लस ट्वेल्व आयोटा आएगा वही आंसर सही होता है। बताइए क्या क्लियर सारे बच्चों को? लाइक शेयर चल रहा है ना? हाँ, वीडियो दबदबा के चलती रहनी चाहिए भाई, कोई कमी पेशी नहीं वीडियो में। बहुत चीजें भाई पढ़ाने को, और पेपर में आ भी रही हैं बहुत चीजें, पेपर में बहुत चीजें आ भी रही हैं। बोलिए पहले का आंसर कर लेंगे, जल्दी से कर लेंगे। कैसे? अंडर रूट बनाएंगे, दो लिखेंगे, ए स्क्वायर और बी स्क्वायर, चौसठ और छत्तीस सौ, सौ का अंडर रूट दस प्लस इसका डबल लिखेंगे सोलह, बीस और सोलह छत्तीस का अंडर रूट प्लस माइनस छह, है ना? कैसे कर दिया सर ये? अरे ये रहा भाई फॉर्मूला, मैंने कुछ नहीं किया। दो, आठ का चौसठ, छह का छत्तीस, चौसठ और छत्तीस सौ, सौ का अंडर रूट दस, दस दूनी बीस, आठ दूनी सोलह, सोलह और बीस छत्तीस, छत्तीस का अंडर रूट छह, बाहर प्लस माइनस।
देख रहे हो, इतने में खत्म है जो ग्रीन कलर का दिख रहा है। इसका आप बताना दूसरे वाले का। You have all have to answer the second question. Five plus two iota तो अभी अभी आपने कर लिया, थ्री प्लस टू आयोटा आया था, है ना। देखो तो जो मैं क्वेश्चंस करा रहा हूं आपके पेपर में भी आ रखे हैं। स्क्वायर रूट की रेंज पॉजिटिव होती है। आयुष श्रीवास्तव, ये नंबर आ रहा है, number, complex number positive negative नहीं होते। पॉइंट है, पॉइंट कब से पॉजिटिव नेगेटिव हो गए? Ayush, what is a complex number? Complex number is a point. और पॉइंट कब से पॉजिटिव नेगेटिव हो गए आयुष श्रीवास्तव, मुझे बता मेरे भाई, पॉइंट कब से पॉजिटिव नेगेटिव हो गए? Minus three minus four iota negative है सर, ये <laughs> पॉइंट है minus three comma minus four. Under root iota कितनी वैल्यू लिखवाई थी? दो, एक प्लस का one plus iota by root two और वन माइन, और एक माइनस का one plus iota by root two. RPSC second grade maths का सिलेबस इंक्लूड होगा। आरपीएससी में क्या इससे लेवल अप आता है क्या DSSSB से? Let me know sir. Plus minus iota एक सौ चवालीस और पच्चीस, वन सिक्सटी नाइन, तेरह, तेरह दूनी छब्बीस, बीच में माइनस का साइन क्योंकि माइनस है, और इसका डबल पांच दूनी दस, छब्बीस में से दस गए चार, चार का अंडर रूट, ओ छब्बीस में से दस गए सोलह, सोलह का अंडर रूट चार। फिटनेस एरा विद दिव्या और किसी का भी एरा विद एनीथिंग। आप सुने मेरी बात, आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आप इन प्रश्नों को, आप उस चैप्टर को पूरा कर लो जो मैं करा रहा हूं। अगर आपको दर दर भटक भटक के पढ़ना है कि एक साल और, दो साल और, तीन साल और, फिर बात अलग है कि सिलेबस जल्दी से खत्म करने के पीछे लग जाएं। अरे सिलेबस खत्म करने से सिलेक्शन नहीं होते मेरे भाई, है ना। हम्म, शाबाश। थर्ड क्वेश्चन का आंसर दीजिए। You have to answer the third question. Third question कौन देगा? अब देखो जो टीचर्स बोलते हैं ना ऑप्शन का स्क्वायर कर देना हो जाएगा, इसमें इन दोनों में तो वैसे ही काम नहीं करेगा वो, क्योंकि ऑप्शन देख लो।
है ना। हाँ, दूसरा इसमें भी काम नहीं करेगा, इस वाले में काम कर जाएगा थ्री प्लस टू आयोटा। तो अधूरा पढ़ना ही क्यों है? अगर हम पढ़ रहे हैं तो सारा पढ़े ना, सारा का सारा। हाँ जी, सारा का सारा, सचिन वाली सारा नहीं, आपके सिलेबस का सारा का सारा। आपको मुझे समय देना पड़ेगा अगर आपको अपनी मैथ अच्छी करनी है तो, उस लेवल की, उस दर्जे की। हाँ, आपको उसी भेड़ चाल में करना है। अच्छा, आप में से कितने एस्पिरेंट थे जिन्होंने 2021 दिया था? आलोक पीएमसी हमने ना तीन चैप्टर करा दिए हैं यहाँ पर। कौन कौन से वैल्यू वीडियोस तो और भी पड़ी हैं, है ना। हमने तीन चैप्टर करा दिए यहाँ पे, क्वाड्रेटिक, क्यूबिक और हायर। आप कोई भी एक चैप्टर उठा के क्यूबिक क्यूबिक उठा लो, उसको पूरा कर लो। आपका एलटी ग्रेड हो, आरपीएससी हो, हिमाचल का हो, चंडीगढ़ का हो, अंडमान निकोबार का हो, वियतनाम का हो, है ना, आप लगाओ उसके क्वेश्चन। सिलेबस भी कंप्लीट करेंगे सुमैया बानो, सब कंप्लीट करेंगे भैया, काहे परेशान हो रहे हो। चलो पैंसठ आंसर है ना। अंडर रूट लगते ही प्लस माइनस तीन चार का ट्रिपलेट पांच, पांच और तीन आठ, आठ बटे दो चार, चार का अंडर रूट दो, पांच में से तीन गए दो, दो बटा दो एक, एक का अंडर रूट एक हो गया अंडर रूट। एक्स बोलिए दो, वाई बोलिए एक, दो की पावर छह चौसठ, एक की पावर छह एक, योर आंसर इज पैंसठ, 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 पैंसठ। ठीक है, हाँ बाइनोमियल भी करा दिया। अच्छा एक अनाउंसमेंट और है आपके लिए। कल हम लोग हमारे दूसरे channel the coach defence academy पर प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रायंगल का वन शॉट करा रहे हैं, जो कि ट्रिग्नोमेट्री का पार्ट है। तो अगर आप प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रायंगल को वन शॉट के अंदर खत्म करना चाहते हैं, जो कि तीन साढ़े तीन बजे चले खत्म हो जाएगी क्लास, तीन साढ़े तीन घंटे चलेगी, तो कल उस चैनल पे सात से साढ़े दस या सात से दस तक वो क्लास रहेगी। तो अगर आपको प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रायंगल वगैरह समझना है, करना है, तो आप वहां पर आ सकते हो। मैं आपके TELEGRAM पे लिंक शेयर कर दूंगा। ठीक है। शिखा तोमर, मैट्रिक्स हम अपनी एनडीए मैट्रिक्स जो वहां पर है एनडीए वाले में, वो आपकी इलेवन ट्वेल्थ लेवल की है। ग्रेजुएशन वाली एन वैल्यूज वगैरह ये सब चीजें उसमें नहीं है ना, वो इलेवन ट्वेल्थ लेवल की है। तो ग्रेजुएशन वाला जो पोर्शन होगा मैट्रिक्स का, फिर आपको यहां से अलग से करना पड़ेगा। चलिए last question of the day, कौन आंसर देगा इसका? हम्म, स्केड्यूल में लगी है, बहुत बढ़िया पंकज। स्केड्यूल की स्पेलिंग में एस और एच के बीच में सी को घुसा दो।
ओके अमित शर्मा, बाकी बच्चों को भी बताओ, चैनल पे जल्दी से चार हज़ार बच्चे होने वाले ना, जल्दी जल्दी से फिर हम आपके साथ चार हज़ार का सेलिब्रेशन करेंगे। कौन सा सेलिब्रेशन? एक लंबी क्लास लगा के। पढ़ने वाले बच्चों के साथ सेलिब्रेशन का मतलब पढ़ना। कौन आंसर देगा? देख रहे हो कितना, कैसा क्वेश्चन आया है। Which one of the following is a square root of this इस नंबर का स्क्वायर रूट तो उस नंबर को स्क्वायर रूट रूट में लिख दो। कौन नंबर है? Two a plus two under root a square plus b square. इस वाले नंबर का स्क्वायर रूट, अंडर रूट लगा दिया, तो इसका स्क्वायर रूट क्या होगा? इसका स्क्वायर रूट क्या होगा? A plus iota b, a minus iota b, under root के अंदर। अबे ये तो डायरेक्ट आ गया भाई, डायरेक्ट ही आ गया, डायरेक्ट ही आ गया। आपसे पढ़कर मेरी खोज पूरी हो गई। ओए ओए ओए, दिल पे लग गई ये बात तो, दिल पे लग गई, दिल पे लग गई, <laughs> दिल पे लग गई मतलब बहुत अच्छी लग गई। <laughs> थिंक विद सुनील सर, हम दोनों एक आ, क्या नाम है, आ, एक मेले के दो भाई थे, आप बिछड़ गए थे और हम इधर मुखर्जी नगर की तरफ चल दिए थे, और अब हम आप मिल गए हैं तो आपकी हमारी खोज पूरी हो गई, ऐसा कुछ। हाँ ठीक है। और एक आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन फेंक के मारूं एक? हाँ सर फेंकिए, इजी वाले, इजी वाले काहे देवे तुम्हें, अच्छे वाले क्वेश्चन देंगे ना, अच्छे वाले, अच्छे अच्छे वाले। ये तो कोच प्रो कंसेप्ट है। फिर हमारा तो मॉडलस और आर्ग्यूमेंट शुरू होने वाला है अभी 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 अभी। फिर भी मैं तुम्हें एक क्वेश्चन दूंगा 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 दूंगा, बट तुमने यार अभी वो पढ़ा नहीं है, तुम अपने तरीके से उसे लंबा करके ख़राब कर दोगे, फिर क्या करा जाए तुम्हारे साथ? फिर भी दे दिया जाए क्या? नहीं यार, जब तुमने प्रॉपर्टीज़ पढ़ी नहीं है तो देने का बनता नहीं है, पर आप लोग कर भी लोगे, कुछ लोग लड़ झगड़ कर। चलो इसको बताना, ये होमवर्क नहीं है, इसको ऐसे यहीं के यहीं कर दो। बताइए। हाँ सूरज 2021 में ऐसे ही पढ़ाए थे, है ना, अब प्रोफेशनली पूरा चल रहा है, ऐसे मतलब एक बैच पढ़ाए थे, अब प्रोफेशनली पूरा चल रहा है। एक बैच मतलब ऐसे ही एक बैच। आप सोच रहे हो रिकॉर्डेड मिल जाए, उसका नहीं मिलेगा। ईडब्ल्यूएस का क्लियर कर दीजिए भाई, प्रतीक सिंह का कोई आंसर दे दो। ईडब्ल्यूएस क्या दिल्ली के बाहर वाले भर सकते हैं या जनरल से भरना पड़ेगा? एक बार बता दो कोई इनको यार, मेरे को ओबीसी और एससी एसटी का तो पता है।
<laughs> वाइब तेरी मेरी मिल दिया। चलो देखो इधर सर, दुनिया करेगी कैसे, आपने हमें बताया था अगर 90 डिग्री रोटेट करते हैं एंटी क्लॉकवाइज, इसकी आयोटा से फेंक के मल्टीप्लाई कर दो, आयोटा से इसकी मल्टीप्लाई कर दो, सिखाया था ना, सिर्फ आयोटा से मल्टीप्लाई, हाँ आयोटा स्क्वायर माइनस वन लीजिए भाई, जादू सा कर दिया जी, कहाँ गया minus one minus three iota, ये रहा। देख रहे हो आप लोग कितने स्ट्रांग हो गए, 90 डिग्री घुमा दिया आपने बिना डीमॉर्विस थ्योरम करे हुए, है ना, वरना डीमॉर्विस थ्योरम के साथ भी घुमाया जा सकता है। सर 60 डिग्री बोलेगा तब तो नहीं कर सकते ना आयोटा से, अबे तब क्यों करोगे, तब के लिए आपको डीमॉर्विस और पोलर फॉर्म वगैरह बतानी पड़ेगी। आई एम वेटिंग फॉर एक सुंदर से सुंदर क्वेश्चन के साथ। अच्छा अच्छा, मैं होमवर्क क्वेश्चन दूँ ना तो एक चीज का ध्यान रखना। किस चीज का सर? चलो ये रहा एक होमवर्क क्वेश्चन है, ये मैंने अभी पढ़ाया नहीं है, मैं पहले ही बोल रहा हूं, कहीं आप बोलो कि सर जो आपने पढ़ाया वो लगेगा इसके अंदर, नहीं, इसके अंदर जो पढ़ाना है ना वो अगली क्लास में मुझे पढ़ाना पड़ेगा। तो आप लोग इसको ट्राई कर सकते हैं, लेकिन आपको जितना मैंने अभी पढ़ाया वो उसमें नहीं लगेगा, उससे एक्स्ट्रा कुछ बातें चाहिए होंगी जिनको हम आ, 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 अगली क्लास में पढ़ेंगे। तो आप सभी के लिए क्वेश्चन है लॉग आयोटा की पावर आयोटा, लॉग आयोटा की पावर आयोटा, ये आप सबके लिए एक होमवर्क क्वेश्चन है। तो नेक्स्ट क्लास में हम आपसे मिलेंगे, दोबारा रूबरू होंगे यहीं पर इसी चैनल के सामने, जो कि कल शाम छह बजे होगी। छह से सात हम आपसे फिर कल मिलेंगे। उसके बाद सात बजे से साढ़े दस बजे तक एक प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रायंगल का वन शॉट होगा दूसरे चैनल हमारे the coach defence academy पे, जैसे आपने बाइनोमियल थ्योरम पढ़ा था, है ना। हाँ, मैंने फिर भी आपको बोला था, मैंने बाइनोमियल में आपको तीन चीजें नहीं बताई हैं। देखो मैं झूठ नहीं बोलता आपको, क्योंकि वो वहां पे नहीं आती। मैक्सिमम टर्म नहीं बताई थी, लॉगरिथम और एक्सपोनेंशियल सीरीज नहीं कराई थी, क्योंकि वो आपकी आती है वहां नहीं आती। उन तीनों को मैं अलग से एक सेशन बना के ढाई ढाई घंटे दो घंटे का एक सेशन बनेगा, एक्सपोनेंशियल, लॉगरिथम और मैक्सिमम टर्म्स इन बाइनोमियल सीरीज, वो खत्म हो जाएगा। डेली क्लास लेने के लिए thank you, thank you से काम नहीं चलेगा भाई, एड्रेस बता देता हूं, उपहार भिजवाइए, उपहार भिजवाइए, उपहार। सर शायरी, शायरी कौन सी सुनोगे, दूसरों की या मेरी खुद की, बताओ। दूसरे की लिखी हुई सुनाए या अपनी सुनाए? आपको केस से कुछ सुनाना था, अच्छा आप याद दिला रहे हो, ओहो मेरे को वैसे याद आ गया। ये बताओ दूसरों की सुनाए अपनी सुनाए? आप बीती सुनाए या दूसरों की बीती सुनाए? If possible do classes on alternative days. Heena R Agarwal, कभी रेगुलर बोलते हो कभी अल्टरनेटिव बोलते हो, भाई तुम लोग कैसे कैसे करते हो यार।
<laughs> ताजा माल टोकरी वाली, अब वो कोई चलो भाई अपनी खुद की सुनाते तो एक चुनिंदा शायरी सुनना, क्योंकि मुझे लिखना भी बहुत पसंद है, ठीक है। हाँ तो बस ऐसे ही आप लोगों ने कहा, और जो केस से याद आया वो बाद में सुनते हैं, पहले अपनी सुन लेते हैं, दोनों ही अपनी है। पहला जो केस से याद आया था, केस, केस तो सी ए सी होता है, लेकिन हमारे बालों को भी केस कहा जाता है ना, केस, केस हरी केस, तो केस कहा जाता है। तो थोड़ा सा इसमें राइम नहीं है, बस ऐसी है, और मैथमेटिकल शायरी है थोड़ी, है ना, गणित के ऊपर बेस्ड शायरी है। क्या कि सवाल था खुली जुल्फें या चोटी, है ना। हाँ, गणित कैसी लगती है, मैथ कैसी लगती है, लोगों को लगता है ना उलझा देती है, परेशान कर देती है। हाँ तो सुनना, सवाल था कि खुली जुल्फें या चोटी, चोटी, चोटी है ना, चोटी बनाते हो आप लोग, है? और खुली जुल्फें तो फिर क्या ही बात बताएं उस बारे में। सवाल था कि खुली जुल्फें या चोटी, जवाब था कि गणित पसंद है हमें, उलझी रहने दो। जवाब था कि गणित पसंद है हमें, उलझी रहने दो। तो ये एक थोड़ा सा मैथमेटिकल शेर हो गया <laughs> कि सवाल था कि खुली या चोटी, जवाब था गणित पसंद है हमें, उलझी रहने दो। और एक खुद अपनी शायरी जो हमने लिखी है, कभी-कभी ऐसी गौरतलब सवालों से हिलते हिलते कलम अपनी डायरी पर भी हिल जाती है, कि चांद से मांगी है चांदनी उसने, हाँ चांद से मांगी है चांदनी उसने, हर घटा से शोखियों की अंगड़ाई मांगी है। चांद से मांगी है चांदनी उसने, हर घटा से शोखियों में अंगड़ाई मांगी है। पहली बारिश से मांगी है जवानी उसने, चांद से मांगी है चांदनी उसने, हर घटा से शोखियों में अंगड़ाई मांगी है। पहली बारिश से मांगी है जवानी उसने, मुझसे मेरी आगे की कहानी मांगी है, मुझसे मेरी आगे की कहानी मांगी है। चलिए भाई, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। करते हैं आज की क्लास का अंत, और आप सब ये क्लास जो चार हो चुकी है उनको पढ़ के आएंगे। नेक्स्ट क्लास में हम लोग आपको complex number का मॉडुलस और मॉडुलस की प्रॉपर्टी, आर्ग्यूमेंट और आर्ग्यूमेंट की प्रॉपर्टी, और पोलर फॉर्म और डी मॉर्विस थ्योरम को कल की क्लास में कराएंगे। ठीक है, कल की क्लास में छह से सात के बाद सात बजे आपकी ये कक्षा आपकी प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रायंगल की दूसरे चैनल पे चलेगी। अगर आप वन शॉट के अंदर पीओटी खत्म करना चाहते हो बाइनोमियल की तरह, तो आप सारे बच्चे, है ना, वहां पर आकर भी कर सकते हो। मैं दोनों क्लासेस के लिंक जो कल छह बजे होगी वो तो आप TELEGRAM पर और चैनल पर भी देख सकते हैं। सात बजे वाली जो आ, क्लास होगी आपकी वो दूसरे चैनल पर होगी, उसका मैं लिंक दे दूंगा। बाकी आप दूसरा चैनल जानते हैं, the coach defence academy हमारा यूट्यूब चैनल दूसरा है, और उसको आप लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। चलें मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, खूब नाम रोशन करिए माता पिता का, खूब नाम कमाइए। This side your coach Neeraj Singh Baisla is signing off. शौर्यम दक्षम युधे।